नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि कीटो कोनाजोल शैंपू का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है कीटो कोनाजोल शैंपू को कैसे लगाना चाहिए और कीटो कोनाजोल शैंपू की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे कि कीटो कोनाजोल शैंपू को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए कीटो कोनाजोल एक सॉल्ट नेम है कीटो कोनाजोल शैंपू को कीटो मैक, एकसिजोल, कीटो सिप और डैंडरफ्री आधी ब्रैंड नेम से भी जाना जाता है कीटो कोनाजोल शैंपू एक एंटी फंदल दवा है कीटो कोनाजोल शैंपू का उपयोग सिर्की तवचा में डैंडरफ को ठीक करने के लिए और डैंडरफ को होने से रोकने के लिए कीटो कोनाजोल शैंपू का उपयोग किया जाता है डैंडरफ की समस्या होने पर सिर्की तवचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी उतरने लगती है और डैंडरफ की वज़े से बाल कमजोर होकर गिरने लगते हैं इसके अलावा सेबोरिक दर्मेटाइटिस होने पर भी कीटो कोना जोल शैंपू का उपयोग किया जाता है सेबोरिक दर्मेटाइटिस डैंडरफ का ही एक गंभी रूप है सेबोरिक दर्मेटाइटिस होने पर सिर्की तवचा से सफेद रम की सूखी पपड़ी बहुत ज्यादा गंभी रूप से गिरने लगती है अब हम दिसकस करेंगे की कीटो को नाजोल शैंपू को कैसे लगाना रेक्मेंडेड होता है कीटो को नाजोल शैंपू को लगाने से पहले आपको अपने बालों और सिर्की तवचा को पानी से अच्छी तरह से भिगो लेना चाहिए उसके बाद थोड़ी सी मात्रा में कीटो को नाजोल शैंपू को लेकर सिर्की तवचा में अच्छी तरह से लगाना चाहिए और हलके हाथ से मसाज करनी चाहिए और कीटो कोनाजोल शैंपू के जाग बनने के बाद कीटो कोनाजोल शैंपू को 3 मिनट से लेकर 5 मिनट तक सिर में लगा कर छोड़ देना चाहिए और उसके बाद कीटो कोनाजोल शैंपू को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। डैंडरफ को ठीक करने के लिए डॉक्तर शुरुआत में पहले आच सब्ता तक कीटो कोनाजोल शैंपू को सब्ता में दो बार लगाने की सला दे सकते हैं। कीटो कोनाजोल शैंपू को बंद करने के बाद डैंडरफ की समस्या दोबारा हो सकती है। इसलिए डैंडरफ की समस्या को दोबारा से होने से रोकने के लिए डॉक्तर आच सब्ता बाद कीटो कोनाजोल शैंपू को दो सब्ता में एक बार लगाने की सला दे सकते हैं। और यदि किसी व्यक्ति को डैंडरफ की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर है, तो ऐसे व्यक्तियों को डॉक्तर कीटो को नाजोल शैंपू को सब्ता में एक बार भी लगाने की सलाव दे सकते हैं. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में कीटो को नाजोल शैंपू की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में कीटो को नाजोल शैंपू की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे बालों में सूखापन होना, बालों का पतला होना, बालों की चमक कम होना या बालों का रंग फीका पढ़ना, बालों का गिरना, वचा में जलन, खुजली और लालपन आदी साइड इफेक्स कीटो कोना जोल शैंपू की वज़ा से हो सकते हैं. ये साइड इफेक्स सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं. केवल कुछ पसेंट व्यक्तियों में ही ये साइड इफेक्स कीटो कोना जोल शैंपू की वज़ा से नोटिस किये गए हैं. यदि किसी व्यक्ति को कीटो कोना जोल शैंपू को लगाने के बाद सिर में बहुत दिंगे की कीटो कोना जोल शैंपू को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। यदि आपके सिर में कोई चोट लगी हुई है या आपके सिर में कोई घाव है तो आपको कीटो कोना जोल शैंपू को नहीं लगाना चाहिए। और कीटो कोनाजोल शैंपू को केवल सिर्की तवचा पर ही लगाना रेक्मेंडेड है। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए कीटो कोनाजोल शैंपू को लगाना रेक्मेंडेड नहीं है। यदि गल्ती से कीटो को नाजोल शैंपू आख नाक या मूँ में चला जाता है, तो आपको कीटो को नाजोल शैंपू को तुरंथी पानी की मदद से धो लेना चाहिए। बालों में ज्यादा केमिकल से भरपूर हैर कलर का इस्तमाल करने की वज़े से भी डैंडरफ की समस्या हो सकती है। इसलिए ज्यादा केमिकल से युक्त हैर कलर का उप्योग न करें। बालों में बहुत ज्यादा तेल लगाने की वज़े से और बालों में बहुत ही कम तेल लगाने की वज़े से और बालों की नियमित रूप से सफाई न करने की वज़े से सिर में डैंडरफ होने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसलिए आपको बालों की नियमित रूप से सफाई करनी चाहिए। वैसे कीटो कोनाजोल शैंपू प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाता है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी कीटो कोनाजोल शैंपू को लगाना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कीटो कोनाजोल शैंपू को लगाने की सला दे सकता है। अगर किसी व्यक्ति को keto कोना-जोल शैंपू या इसके किसी भी ingredient से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को keto कोना-जोल शैंपू को नहीं लगाना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका कीटो को ना जोल शैंपू से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं सकते हैं